राष्ट्रवाणी भाग दो। पुस्तक का नाम है राष्ट्रवाणी भाग दो, जिसमें हम लोग पाठ सिक्स, जिसका नाम है एकता का लाभ। एकता का लाभ यानी एक साथ मिलकर रहने से कैसे कौन सा लाभ मिलता है, उसके संदर्भ में इस पाठ में हम कहानी सुनाएँगे। सबसे पहले देखते हैं इस पाठ में कबूतर के संदर्भ में बातें की गई है। तो कबूतर का कुछ तस्वीर फोटो हम लोग देख लेते हैं। कहानी शुरू करते हैं। फोटो में हम लोग देख रहे हैं पेड़ के ऊपर बहुत सा कबूतर बैठा हुआ है। ऐसे ही पाठ में हम लोग को बताया गया है कि जंगल में पीपल का एक बड़ा पेड़ था। उस पेड़ पर बहुत से कबूतर रहते थे। वह कबूतर दिन में भोजन की खोज में घूमते थे और रात में उसी पीपल के पेड़ पर रात भर आराम करते थे। एक दिन कबूतर भोजन की खोज में बाहर निकले। उड़ते उड़ते दूर जाने के बाद उसमें से एक छोटा कबूतर बोला, देखो देखो कितने अनाज के दाने बिखरे पड़े हैं। यहाँ खाने के लिए बहुत दाना है। सभी कबूतर धीरे धीरे नीचे उतरने लगा। तभी एक कबूतर बोला, ठहरो ठहरो, अभी मत उतरो। जंगल में इतने दाने कहाँ से आए? लेकिन दूसरा कबूतर सभी इस बूढ़े कबूतर की बात नहीं माना और उतरने लगा। लेकिन बूढ़ा कबूतर दूर जाकर बैठ गया। सभी कबूतर दाना चुगने लगा और बूढ़ा कबूतर दूर से देख रहा था।
दाना खा लेने के बाद अब कबूतर उड़ना चाहा, लेकिन वे तो अब जाल में फंस गया था। तब तक देखा चिड़िया पकड़ने वाला आ रहा था। तब बूढ़ा कबूतर बोला, घबराओ मत, सब मिलकर जोर लगाओ और एक साथ जाल को लेकर उड़ चलो। सभी कबूतर ने मिलकर जोर लगाया और जाल को लेकर उड़ने लगा। बूढ़ा कबूतर आगे आगे और ये सभी पीछे पीछे। बहुत दूर जाने के बाद एक पेड़ के नीचे उतर जाने को कहा। जाल के साथ सभी कबूतर नीचे उतर गया। वहाँ बूढ़ा कबूतर का दोस्त चूहा रहता था। चूहा उस जाल को काट दिया। सभी कबूतर जाल से निकल आया। उन्होंने सभी मिलकर चूहे को धन्यवाद दिया। एक होकर रहने से यही लाभ मिलता है। धन्यवाद बच्चों।